Hello everyone, welcome back to my channel. Those who are new, I am Shyama और आपका स्वागत है SHYAMA'S CORNER में। कैसी हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे आप लोग। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक प्रोडक्ट का रिव्यू लेके आई हूँ। आ, हम अपने चेहरों का तो ख्याल रखते हैं बहुत अच्छी तरीके से, पर हम अपने बालों को कहीं ना कहीं भूल जाते हैं। बालों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है और बालों के लिए ख्याल रखने के लिए मैं एक इंस्टेंट केराटिन ट्रीटमेंट लेके आई हूँ। जी हाँ फ्रेंड, मैं आप अपने घर बैठे कैसे अपने बालों का ख्याल रख सकती हैं और कैसे अपने बालों को केराटिन ट्रीटमेंट दे सकती है, मैं ये लेके आई हूँ। मेरे पास एक प्रोडक्ट है जिससे आप अपने बालों को पैम्पर कर सकती हैं, केराटिन केराटिन ट्रीटमेंट कर सकती हैं। तो जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको वो प्रोडक्ट बताऊंगी, तो वीडियो में बने रहें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए और बगल में जो बेल है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाले सारे नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को आगे की तरफ चल लेके चलते हैं। Let's get started. जो मेरा प्रोडक्ट है वो ये है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये है। फ्रेंड्स, इस प्रोडक्ट का नाम है Trichup hot oil treatment hair mask keratin damage repair. Friends, ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, इसे मैंने अपने पैसे से ख़रीदा है। मैं इस प्रोडक्ट के बारे में आपको फुल रिव्यू बताऊंगी कि ये प्रोडक्ट कैसा काम करता है, कैसा है, ये सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगी, तो बने रहे मेरे वीडियो में। फ्रेंड्स, um, सबसे पहले मैं ये बता दूं कि ये जो है एक केराटिन ट्रीटमेंट। केराटिन क्या होता है? केराटिन वो होता है, केराटिन एक बेसिकली हमारे बालों के लिए एक प्रोटीन होता है जो हमें हमारे बालों को अंदर से नॉरिश्ड करता है, हमें अंदर से स्ट्रेंथनिंग प्रदान करता है और हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसलिए लोग मार्केट में, पार्लर्स में जाके केराटिन केराटिन ट्रीटमेंट कराते हैं और वो हमारे बालों को बेसिकली अच्छा बनाता है। तो वो क्योंकि वो काफ़ी महंगा होता है, आप पार्लर में जाइए बहुत ज़्यादा महंगा चार्ज करेंगे आपसे। क्योंकि ये मैं आपको ये बता दूं कि आपको ये इंस्टेंटली केराटिन जैसा ट्रीटमेंट नहीं देगा, लेकिन अगर आपको आप इसे रेगुलरली यूज़ करेंगी एटलीस्ट वंस अ वीक और टेन डेज़ में एक बार, तो ये आपको एक अच्छा इफ़ेक्ट इससे आपको मिलेगा। बट मैं ये बता दूं, मैंने जब इसे फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया था, इसने मुझे फ़र्स्ट टाइम में ही मुझे एक अच्छा रिज़ल्ट दिया था। जी हाँ फ्रेंड्स, इससे मेरे बाल काफ़ी सिल्की, काफ़ी स्मूथ, काफ़ी अच्छे हो गए थे और मैं इसे रेगुलर यूज़ करती हूँ। At least once a week तो मैं इसे बिल्कुल यूज़ करती हूँ। तो मैं इस वीडियो में डेमो भी बताऊंगी कि मैं इस प्रोडक्ट को कैसे यूज़ करती हूँ और सभी इससे मैं अपने बालों का एक अच्छा सा इससे मैं स्पा लेती हूँ। तो तो चलिए पहले मैं इस प्रोडक्ट की बात कर लेती हूँ। सबसे पहले ये एक टब की पैकेजिंग में आती है। ये आप देख सकते हैं ग्रीन कलर का इसका बॉटल है और इसमें ये कैप लगी हुई है। ये प्लास्टिक का बॉटल है। पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है और इसकी प्राइस की अगर हम बात करें तो सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, बट ये कुछ अमेज़ोन पे मुझे डिस्काउंट में मिला था, तो जो भी डिस्काउंटेड प्राइस में मुझे मिला है मैं आपको स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी।
और ये 500 ml है तो काफ़ी अच्छा खासा आपको क्वांटिटी इसमें मिलता है, काफ़ी अच्छा खासा। आई थिंक सिक्स मंथ तो आपके इससे आराम से निकल जाएंगे अगर टेन डेज़ में वन एक बार या हफ्ते में भी एक बार आप करेंगी तो। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट जो है वो सिक्स ट्वेंटी वन की है और इसकी जो बेस्ट बिफोर है यानी एक्सपायरी डेट वो है आपको फाइव ट्वेंटी फोर यानी कि मई 2024 तक ये आराम से चलेगा, उसके बाद ये एक्सपायर कर जाएगा। और ये आपको बहुत अच्छा इफ़ेक्ट देने वाला है सच में। इसे यूज़ करने के दो तरीके हैं, जैसा कि इस पे मेंशन है कि आप अपने नहाने के बाद, शैम्पू करने के बाद आप अपने बालों पे इसे लगाइए और थोड़ी सी मसाज करने के बाद आप पंद्रह मिनट इसे रहने दीजिए और उसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए। मैं वो तरीका भी ट्राई कर चुकी हूँ, बट मुझे जैसा पर्सनली फ़ील हुआ है, मैं जो बेस्ट तरीका यूज़ करती हूँ इसे, मैं अपने बालों को शैम्पू करने से पहले इसे यूज़ करती हूँ, उसके बाद मैं इसे शैम्पू करती हूँ। तो मैं कैसे करती हूँ चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताती हूँ। तो चलिए फिर हम लोग डेमो की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपने बालों को डिटेंगल कर लिया है और टू स्पून मैंने ये हेयर मास्क ले लिया है और उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी एक बॉल में। अब मैं अपने बालों का एक छोटा छोटा सेक्शन लूँगी और उसमें ऊपर से नीचे की तरफ उसे अच्छी तरीके से लगाऊंगी। छोटे छोटे सेक्शन में लेके हमें अपने बालों को अच्छी तरीके से लगाना है। उससे ये होगा कि हमारा, हमारे बालों में अच्छी तरीके से ये मास्क लग जाएगी। सो, इसी तरीके से आगे लगाना है इसे। अब जो बचा हुआ क्रीम है उसे मैं अपने बालों के ऊपर लगा लूँगी इस मास्क को और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करके अपने बालों की जड़ों में लगा लूँगी और उसके बाद मैं उसे थोड़ी देर मसाज दूँगी, 10 से 15 मिनट में उसे मसाज दूँगी अच्छी तरीके से। तो फ्रेंड्स, मैंने अपने बालों में अच्छी तरीके से ऊपर से नीचे की तरफ टॉप टू टिप तक मैंने अपने बालों में मास्क लगा लिया है। अब मैं इसे आराम से 15 मिनट ऐसे ही छोड़ूंगी। उसके बाद मैं अपने आ, मेरे पास चूँकि स्टीम नहीं है तो मैं हॉट टॉवल की हेल्प से अपने बालों को स्टीम दूंगी एटलीस्ट थ्री टाइम्स। उसके बाद मैं हेयर वॉश करूंगी और फिर आपको दिखाऊंगी कि क्या रिज़ल्ट आता है। तो चलिए मैं पहले इसे 15 मिनट्स के लिए छोड़ती हूँ, फिर हॉट टॉवल से इसे कवर करूँगी।
अब मैं अपने एक वेट टॉवल की मदद से मैं अपने बालों को स्टीम दे रही हूँ। ये वेट टॉवल मैंने हॉट वाटर में पहले हॉट वाटर लेके उसके बाद इस टॉवल को थोड़ी देर उस हॉट वाटर में रख के गीला करके उसके बाद अपने बालों में मैं इसे अच्छे तरीके से लपेट लूँगी और इसे कम से कम पाँच मिनट अपने बालों में ऐसे ही रहने दूँगी। और उसके बाद मैं आ, फिर उसे निकाल के अब मैं सेकेंड टाइम इसे अपने बालों में फिर से वैसे ही सेम प्रोसेस को मैं करके मैंने अपने बालों को हॉट टॉवल की हेल्प से अपने बालों को अच्छी तरीके से स्टीम दे दिया है। और अब मैं जा रही हूँ किसी माइल्ड शैम्पू से अपना हेयर वॉश कर लूँगी और उसके बाद आती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि कैसा रिज़ल्ट आया। फ्रेंड्स, मैंने बालों को स्टीम देने के बाद हेयर वॉश कर लिया था एक माइल्ड शैम्पू से। मैंने सेंट बोटानिका की माइल्ड शैम्पू यूज़ की थी। अगर आप देखना चाहते हैं उसका रिव्यू तो आप मेरे चैनल पे जाके उसे चेक कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने कोई कंडीशनर नहीं लगाया, कुछ भी नहीं लगाया। और एज़ you can see मेरे बाल कितने सिल्की स्मूथ डिटेंगल एकदम बहुत अच्छे लग रहे हैं मेरे बाल। मुझे तो बहुत अच्छे लग रहे हैं। जब भी मैं ये लगाती हूँ, ये स्पा में करती हूँ तो मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा मैनेजेबल हो जाते हैं और सूखने के बाद और भी अच्छे हो जाएंगे। मैंने कुछ भी नहीं किया है, कोई ब्लोअर ड्राई नहीं किया है अभी तक, मेरे बाल बहुत गीले हैं। मैं इसे नेचुरली सूखने दूंगी और ये इसीलिए बहुत पसंद है, ये इंस्टेंट रिज़ल्ट भी देता है और लॉन्ग टर्म के लिए भी ये बहुत अच्छा है। तो आप चाहे तो इस हेयर मास्क को, keratin hair mask को बिल्कुल ट्राई कर सकती हैं। ये स्लोली स्लोली आपको इफ़ेक्ट देगा, तो एक बार में ये इंस्टेंट पार्लर जैसा इफ़ेक्ट आपको नहीं देगा। आप इसे रेगुलर यूज़ करेंगी तो ही आपको ये अच्छा इफ़ेक्ट देगा। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा वीडियो, प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा और जाने से पहले मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा। फ्रेंड्स, आपका सब्सक्राइब और लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.